Okay, so guys, welcome to Cybersploit YouTube channel and this is Shailendra here. So guys, basically last video में uh, जो हमने लाइव सेशन किया था उसमें आपको मैं बताया था कि आप कैसे विंडोज़ सर्वर इंस्टॉल कर सकते हो आप ए डब्ल्यू एस अकाउंट पे, ठीक है। आप कैसे विंडोज़ सर्वर को क्या कर सकते हो, लॉन्च कर सकते हो एज ए इंस्टेंस, और कैसे उसको एक्सेस ले सकते हो, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने लाइव सेशन देखा था, ठीक है। और आज का सेशन में भी लेट से हो और आज का मैं सोचा वीडियो ही बना दूं। और आज का वीडियो जो है वो कि आप किस तरीके से आप अपने विंडोज़ सर्वर पे जो मैंने कल इंस्टॉल करने बताया था, एक्सेस बनाया था, बताया था एक्सेस लेना, ठीक है, उस विंडोज़ सर्वर पे आप खुद का कैसे आप वेबसाइट डिप्लॉय कर सकते हो, एक नॉर्मल डेमो वेबसाइट कैसे डिप्लॉय कर सकते हो, उस वो चीज़ें आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। सो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ए डब्ल्यू एस अकाउंट पे लॉगिन हूँ और मेरा जो विंडोज़ इंस्टेंस है वो रन कर रहा है सक्सेसफुली, ठीक है। और इसको मैंने एक्सेस ले लिया, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने करके दिखाया था, इसलिए मैं सोचा डायरेक्ट वहीं से स्टार्ट करूँ, ठीक है। तो और उससे पहले गाइस जो लोग मेरे चैनल पे आज नया आए हुए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोस फ्री में आपको सभी जगह नहीं प्रोवाइड होती है, ठीक है। सो गाइज मैं लाइव सेशन लेता हूँ इस चीज़ का, ठीक है। तो आप अगर पढ़ना चाहते हो, अगर सीखना चाहते हो तो आप ज़रूर ज्वाइन करें। Basically this channel for the cyber security, ठीक है। बट गाइज जिसको बेसिक्स नहीं पता है कि कैसे हम लोग मशीन को डिप्लॉय कर सकते हैं, क्लाउड का नॉलेज नहीं है, तो मैं बता दूं गाइज कि आप साइबर सिक्योरिटी में भी आप अच्छा नहीं कर सकते हो, क्योंकि देखो साइबर सिक्योरिटी जब सी एच का जो सबसे बेसिक्स लेवल का सी साइबर सिक्योरिटी का सर्टिफिकेशन होता है बेसिक्स लेवल का, ठीक है, वो एस सी पी का छोड़ ही दो, ठीक है, उसमें भी आपको क्या है क्लाउड पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो I hope कि जो नूब्स हैं या नए इस चैनल, नए इस फील्ड में हैं यार, क्लाउड के बारे में भी आपको जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अगर आप साइबर सिक्योरिटी एथिकल हैकिंग में अच्छा करना चाहते हो तो, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं ज़्यादा बकवास ना करते हुए, और इस तरीके से देख, तो मैं सबसे पहले विंडोज़ एक्सेस जो लिया हूँ उसका दिखा देता हूँ। मैंने आर डी पी के थ्रू, यानी लिनक्स अगर यूज कर रहे हैं तो आप रेमिना नाम का सॉफ्टवेयर आता है उसके थ्रू आप कर सकते हैं। अगर आ, ये सारी चीज़ें आप कैसे किए हैं मैंने, अगर आप देखना चाहते हो, ठीक है, तो आप मेरे लाइव सेशन वाले वीडियो पे जाओ और मेरे क्लाउड का मैंने क्या किया है, एक प्लेलिस्ट तैयार कर लिया है, वो प्ले प्लेलिस्ट पे आप जाके भी एक्सेस कर सकते हो सारी वीडियोज़ को, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे विंडोज़ को सर्वर को क्या किया हूँ, क्लाउड से रिमोट एक्सेस ले लिया हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपको बेसिकली करना क्या है अभी, ठीक है, विंडोज़ सर्वर ओपन करना है, ठीक है, सर्वर मैनेजर ओपन हो गया, ठीक है।
सर्वर मैनेजर ओपन हो जाएगा तो इसके बाद बेसिकली आपको करना क्या है, ठीक है, इस तरीके से ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको टूल्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप टूल्स पर क्लिक करोगे, यहाँ पे इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विस, ठीक है, मैनेजर IIS, जो कि एक विंडोज़ सर्वर है, ठीक है, इसके अंदर एक टूल आता है इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विस का, ठीक है। इस सर्विस आपको इनेबल करना पड़ेगा कोई भी वेबसाइट को डिप्लॉय करने के लिए, ताकि आपका जो वेबसाइट है वो दिखे, ठीक है। तो यहाँ यहाँ पे आपको क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लेना है। बेसिक्स है, नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है आपको, ठीक है। और यहाँ पे मैं मैंने इंस्टॉल कर लिया है, ठीक है। तो इसमें कोई ये, आपको प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। आप कंटिन्यू करते नेक्स्ट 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 करते जाना, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, इसको क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। और इस तरीके से यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे IIS का, ठीक है। सो गाइस देख सकते हैं मेरा पे इंस्टॉल दिखा रहा है, ठीक है, IIS server install दिखा रहा है मेरे में, ठीक है। अगर आप इस चीज़ को हटाना चाहते हो तो हटा भी सकते हो, ठीक है, शट डाउन लोकल सर्वर करके, ठीक है, इस तरीके से आप हटा सकते हो। तो मैं यहाँ पे शट डाउन नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर तो आपने कर लिया, ठीक है। अब आपको जैसे ही आप इसको इंस्टॉल कर लोगे, ठीक है, IIS server को, तो क्या होगा आपके साथ, एक मिनट, रिकनेक्टिंग हो रहा है, एक्चुअली इंटरनेट इशू हो सकता है थोड़ा सा, ठीक है। तो I hope कि मैं थोड़ा सा आपको चेक करके दिखा देता हूँ कि मेरा स्पीड क्या है। Speed test, okay, Google open करने में ही इतना समय लगा, तो I hope so कि स्पीड अच्छा नहीं है जिसकी वजह से यह चीज़ें हो रही है, ठीक है। तो बेसिकली आपको एक्सेस ले लेना है, ठीक है ना। और इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ और इस तरीके से देख सकते हो मेरा इंटरनेट स्पीड काफ़ी स्लो है और मैं एयरटेल यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, ओके। तो मैं इस पर टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, ठीक है। तो मैं बेसिकली क्या कर रहा हूँ अभी, जो मेरा ओके रिकनेक्टिंग ले रहा था तो वो बेसिकली डिस्कनेक्ट हो गया। तो मैं फिर से क्या करता हूँ, रेमिना नाम का सॉफ्टवेयर को ओपन करता हूँ और RDP को एक्स करता हूँ यहाँ से। और चलो मैं, ये मेरा पब्लिक IP है और यूज़र नेम हमारा एडमिनिस्ट्रेटर है और पासवर्ड मुझे क्या करना पड़ेगा मेरे अकाउंट से, ओके। तो ये मेरा इंस्टेंस है, ठीक है। आ, इसको कनेक्ट करना है, कनेक्ट पे क्लिक करके यहाँ पे गेट पासवर्ड पे आपको ये ब्राउज़ करेंगे तो आप, सॉरी मेरा ब्राउज़ किया हुआ है तो डिक्रिप्ट पासवर्ड, ये सारी चीज़ें कैसे कर सकते हैं वो सारी चीज़ें हम लोगों ने दिखा चुका हूँ, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पासवर्ड। और गाइज चलो ठीक है, मैंने पासवर्ड शो कर दिया तो आप ये मत समझना कि मैं इस चीज़ को एक्सेस ले सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं आफ्टर दिस वीडियो उस पासवर्ड को मैं हटा दूंगा और ये सारी चीज़ें कर दूंगा, ठीक है। तो मैंने एक्सेस ले लिया है, ठीक है। और अभी यहाँ पे करना क्या है आपको, मैं आपने सक्सेसफुली इंस्टॉल कर लिया, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद आपको जैसे इंस्टॉल करेंगे आपको फाइल मैने फाइल मैनेजर जैसे विंडोज़ में ओपन करते हैं उस तरीके से ओपन कर लेना है, ठीक है। और आपको दिस पीसी पे क्लिक करके सी के अंदर जाना है। सी के अंदर जाएंगे तो आईनेट पब नाम का एक डायरेक्टरी मिलेगा। इस डायरेक्टरी के अंदर आपको चले जाना है। इस डायरेक्टरी के अंदर W W W dot root नाम का डायरेक्टरी मिलेगा, यहाँ पे चले जाना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो भी आपका वेबसाइट है, ठीक है, एच टी एम एल है, ठीक है, तो एच टी एम एल का वेबसाइट जो भी है, अगर पी एच पी पे कर रहे हो तो पी एच पी के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि पी एच पी और जावा स्क्रिप्ट दो बोथ आर डिफरेंट थिंग एंड उसके लिए डिफरेंट सर्वर इंस्टॉल करने पड़ेंगे, ठीक है। तो मैं एच टी एम एल वेबसाइट के लिए इस वीडियो में बता रहा हूँ, ठीक है। तो अभी यहाँ पे आपको कोई भी क्या करना है, नोटपैड ओपन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है नोटपैड। बेसिकली आप एडवांस एडिटर का यूज कर सकते हो। यहाँ पर विंडोज सर्वर जस्ट अब मैं डेमो दिखाना चाह रहा हूँ, इसलिए मैं नोटपैड का यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो नोटपैड पर जो भी आप सपोज मान लेते हैं, जो भी आप वेबसाइट पे एक नॉर्मल मैं दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। तो एक मैसेज लिख देता हूँ, welcome to A W S server, okay. और इस मैसेज को क्या करना है, आपको सेव करना है। सेव एज पे क्लिक करना है। सेव एज पे क्लिक करके यहाँ पे ऑप्शन पूछेगा आपको लोकेशन, तो ठीक है, तो लोकेशन आपको यहीं से सिलेक्ट कर लेना है। दिस पीसी पे जाना है। दिस पीसी के जाने पास विंडोज़ सी के अंदर जाना है। सी के अंदर आईनेट पब नाम का डायरेक्टरी मिलेगा। आईनेट पब नाम के अंदर डब्ल्यू डब्ल्यू वेब रूट के अंदर आपको सेव कर लेना है। यहाँ पे डॉट बाय डिफ़ॉल्ट ये क्या कर रहा है, T X T dot T X T करके सेव करेगा। तो यहाँ पे ऑल फाइल आपको सिलेक्ट कर लेना है और आपका फाइल का जो नाम जो नाम देना है वो index dot H T M L देना है, ठीक है, या एच टी एम दे सकते हो, ठीक है। आपको इसके अलावा कुछ नहीं देना है, ठीक है, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट इस चीज़ को एक्सेस करेगा, ठीक है। अगर आप दूसरा नाम दे देते हो यहाँ पे तो उसके लिए अलग से कॉन्फ़िगर करना पड़ता है। ये सारी चीज़ें हमें आगे वाली आने वाली वीडियोज़ में देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब हमारा जो फाइल है वो सक्सेसफुली सेव हो चुका है और वो मैं दिस पीसी के अंदर जाके दिखाता हूँ, ठीक है। विंडोज़ आईनेट पब के अंदर डब्ल्यू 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 रूट और index dot P H P, ये हमारा, इसको इस पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे हम जैसे ही क्लिक किया, ठीक है, और ये हमारा लोकल होस्ट पे, यानी इसी मशीन पे, जिस मशीन पे, जिस सर्वर पे हमने ये आई एस सर्वर को इंस्टॉल किया है, उस सर्वर पे जैसे ही मैंने क्लिक किया, ठीक है, ये फाइल दिखाने लगा, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या करना है आपको, मैं इसको क्लोज कर देता हूँ और विंडोज कोई भी फायरफॉक्स, सॉरी फायरफॉक्स तो नहीं मिलेगा अभी लेटेस्ट, आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा चाहे क्रोम। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटरनेट एक्सप्लोरर ओपन कर लेना है जो बाय डिफ़ॉल्ट आता है, और यहाँ पे सर्च करना है आपको लोकल होस्ट लोकल होस्ट, ठीक है, लोकल होस्ट सर्च करके आपको इंटर करना है। सो गाइस देख सकते हैं जैसे ही लोकल होस्ट सर्च करके इंटर किया, हमारा जो वेबसाइट है वो सक्सेसफुली लोकल होस्ट पे रन कर रहा है, यानी W welcome to A W S server यहाँ दिखा रहा है, हमारा वेबसाइट रन कर रहा है। इसको एक्सेस करने के लिए एक और ऑप्शन है, ठीक है, यहाँ पे आपको H T T P solo colon उसके बाद वन सेवेंटी टू जो कि लोकल होस्ट का I P होता है, ठीक है, zero dot zero dot one करके भी आप एक्सेस ले सकते हो। सो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे मैं एक्सेस ले पा रहा हूँ, ठीक है। अभी मैं इस वेबसाइट को out of this operating system यानी दिस सर्वर के आउट बाहर यानी वर्ल्ड वाइड एक्सेस लेने का कोशिश करता हूँ तो मुझे क्या मिलता है, ठीक है, वो चीज़ें मैं करके आपको दिखाता हूँ। तो उसके लिए गाइज बेसिकली मुझे क्या चाहिए होगा, इसका पब्लिक आईपी चाहिए होगा, ठीक है। तो पब्लिक आईपी मैं यहाँ से क्या करता हूँ, इस मशीन का कॉपी कर लेता हूँ। इसका पब्लिक आईपी क्या है, thirteen dot one twenty two dot one sixty five dot two two, ठीक है। इसको मैं अपने जो मशीन है आउट ऑफ द सर्वर उस पर एक्सेस करने का कोशिश करता हूँ, ठीक है। सो भाई देख सकते हैं यहाँ पे एक्सेस नहीं हो रहा है। क्यों नहीं एक्सेस हो रहा है, रीज़न बिहाइंड इट, क्योंकि इसको पब्लिकली एक्सेस करने का हमने अलाउ नहीं किया है। पर इसको पब्लिकली एक्सेस करने के लिए अभी हम लोग अलाउ करना सीखते हैं, ठीक है। तो उसके लिए मैं इसको मिनिमाइज़ कर देता हूँ और करता क्या हूँ कि मैं उसके लिए आपको ए डब्ल्यू एस अकाउंट में जाना पड़ेगा, ठीक है। ए डब्ल्यू एस अकाउंट में जाएंगे तो जैसे आपने इंस्टॉल इंस्टेंस को लॉन्च किया बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है, तो उसमें अब मैं आपको कुछ कुछ एडअप करना बता रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे कि ए, मैंने सिक्योरिटी एंड ग्रुप्स में जाना है, ठीक है। सिक्योरिटी एंड ग्रुप्स में जाएंगे तो यहाँ पे एक्शंस पे क्लिक करना है आपको। एक्शंस पे क्लिक करेंगे बेसिकली ये थोड़ा सा वक्त लेगा, ठीक है। तो मैं इसको क्या करता हूँ, इसको क्लोज कर देता हूँ और एक्शंस, ठीक है, हाँ। तो एक्शंस पे जाने के बाद सिक्योरिटी एंड ग्रुप्स एक्शंस पे जाने के बाद आपको इन एडिट इनबाउंड रूल पे जाना है, ठीक है। एडिट इनबाउंड रूल पे जाएंगे तो बेसिकली होगा क्या कि देखो जो भी हमारा आ, मैं क्या क्या कर रहा हूँ यहाँ पे, जो वेबसाइट जो हमारा एच टी टी पी पोर्ट है, ठीक है, सॉरी I am sorry, ठीक है, वो कि कौन सा पोर्ट पे रन करता है, एटी पे रन करता है, ठीक है। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पे मैंने इनबाउंड रूल्स का मतलब है कि जो भी हमारा आ, आ, इस पोर्ट के थ्रू इस पोर्ट के थ्रू जो भी कनेक्शन हमारे सिस्टम पे, हमारे यानी सर्वर पे जो भी कनेक्शन आ रहा है उसको ये अलाउ नहीं कर रहा था। अभी हम यहाँ से अलाउ करने जा रहे हैं, ठीक है। तो अलाउ करने के लिए गाइस सिर्फ यहाँ पे मैंने कौन सा पोर्ट को अलाउ किया हुआ है अभी तक, जो बाय डिफ़ॉल्ट मैंने इंस्टॉलेशन के दौरान किया था, इंस्टेंस लॉन्च करने के दौरान, वो आरडीपी को मैंने किया था, ठीक है। तो जैसा कि देख सकते हैं आरडीपी और पोर्ट नंबर कितना है थ्री थ्री एट नाइन, ठीक है। ये आरडीपी का पोर्ट होता है, यहाँ पे हम लोगों ने किया था, ठीक है। और आरडीपी के थ्रू हमने कैसे आरडीपी के थ्रू कैसे हम लोग विंडोज सर्वर को एक्सेस लिए वो करके भी दिखाया था। तो यहाँ पे अभी आपको करना क्या है, ऐड रूल पे क्लिक करना है और गर्मी काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो कस्टम टीसीपी छोड़ देना है आपको। कस्टम टीसीपी छोड़ मैं चाहता हूँ कि कस्टम टी सी पी आप ना करो, ठीक है। उसके लिए all all custom T T C P या ऑल ट्रैफिक को फिर ये करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको चूज करना है, यहाँ पे जाओगे तो आपको आ, अच्छा H T T P okay नहीं दिखा रहा है, ठीक है, कोई नहीं। यहाँ पे आपको क्या करना है, कस्टम वैसे छोड़ देना और पोर्ट नंबर 80 को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। पोर्ट नंबर 80 सेलेक्ट कर लिया और कस्टम के जगह यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे आप देख सकते हो सिर्फ लोकल होस्ट पे ये एक्सेस मिल रहा था। अभी आपको क्या करना है, कस्टम के जगह एनीवेयर सेलेक्ट कर लेना है। अब हमारा जो वेबसाइट होगा एक्सेसिबल होगा all over the world with the help of public IP, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इंस्टेंस में जाना होगा और इंस्टेंस में जाने के बाद मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, हम मेरा जो पब्लिक आईपी है, ओके, यहाँ पे गाइस देख सकते हो, यहाँ पे अभी कुछ नहीं दिखा रहा है, सिलेक्ट एन इंस्टेंस एबव बोल रहा है, ठीक है। तो मैं सिलेक्ट करता हूँ जो हमारा रन कर रहा है इंस्टेंस, ठीक है। तो यहाँ से मैं पब्लिक आईपी को कॉपी कर रहा हूँ और दूसरे टैब में क्या कर रहा हूँ, यहाँ से ओपन कर रहा हूँ इसको, ठीक है। और गाइस देख सकते हैं कि ये हमारा जो सर्वर है सक्सेसफुली लोड हो चुका है, यानी वेबसाइट हमारा लोड हो चुका है। और इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, with the help of public IP हम लोग वर्ल्ड वाइड एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा डिफरेंट डिफरेंट जो ब्राउज़र है आउट ऑफ द सर्वर का, वहाँ पे मैं एक्सेस कर रहा हूँ, जहाँ पे मैं इस इंस्टेंस को ओपन करके रखा हूँ, ठीक है। अभी हम लोग जाते हैं कहाँ, विंडोज़ सर्वर के अंदर। विंडोज़ सर्वर के अंदर आ चुके हैं और फिर से मैं क्या करता हूँ, लोकल होस्ट क्या करता हूँ, सर्च करता हूँ, ठीक है, अपने, ओके, ठीक है, लोकल होस्ट आपको एच टी टी पी ये आपको देना है, या आप डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हो या प्रोटोकॉल भी दे सकते हो, H T T P colon hyphen hyphen forward slash forward slash, उसके बाद लोकल होस्ट आपको लिखना है, लोकल होस्ट इस तरीके से लिख के और इंटर करना है। सो गाइस देख सकते हैं हमारा लोकल होस्ट पे भी ये सर्वर वेबसाइट लोड हो रहा है एंड सॉरी लोकल होस्ट पे भी लोड हो रहा है एंड पब्लिकली भी लोड हो रहा है, ठीक है। सो, आज का वीडियो यहीं तक रहेगा और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसमें और भी चीज़ें करके देखेंगे और वो लाइव सेशन पे देखेंगे, ठीक है। आई होप कि uh, मैं लाइव ही क्लाउड का लाइव ही सेशन लूँगा ज़्यादातर। अगर आप क्लाउड सीखना चाहते हो तो मेरे लाइव सेशन पे ज़रूर आएँ, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। और ए, हो सकता है तो नेक्स्ट वीडियो में आपको लिनक्स पे रेड हैट पे कैसे आप अपना खुद का वेबसाइट डिप्लॉय कर सकते हो वो चीज़ें मैं आपको करके दिखाऊंगा, ठीक है। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वीडियो में। आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आपने इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं जो ऐसे वीडियो सीखना, ऐसी चीज़ें सीखना चाहते हैं। गाइज क्लाउड का मार्केट में बहुत डिमांड है और मैं बता दूं अगर आप इथिकल हैकिंग साइबर सिक्योरिटी में भी आप जाना चाहते हो तो आपको क्लाउड का नॉलेज होना ही चाहिए, क्योंकि अगर आपके पास cloud का नॉलेज नहीं है ना तो आप हो, आपको बहुत सारी दिक्कत आएंगी, ठीक है। तो cloud is also part of, क्योंकि आज का जो भी website या बहुत सारी चीज़ें सब cloud पे हो रही है, तो अगर आपको उसको सिक्योरिटी देना है, साइबर सिक्योरिटी या उस, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें करना है, ठीक है, बग बाउंटी निकालना है, तो आपको इसका नॉलेज होना ज़रूरी है। ओके सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, and thank you so much, thanks for watching, and please consider subscribe, and thank you so much, bye bye, have a nice day.